यह टेटर है, यह टॉट है, तो यह तीन भाई-बैन पैदा हुए, टेटर, टॉट और टोटो, हमारे गाउंस के थोड़ पास ही, तो सडक पर यह पैदा हुए, इनकी मा कमजोर सी थी, उसके पास खाना वगारा भी ज्जादा था नहीं, तो रात को ये बच्चे रोते थे, तो वो इन्हें कहानी सुना के चुप कराती थी, वो कहती थी कि देखो, अभी हम यहां रह रहे हैं, पर हम कुछ जिनों में राजमहर जाके रहेंगे, उसकी दिवारे भी ब्रेड की बनी रहेंगी, हम जितना मरजी उसे खा सकते हैं, हमें बिस्किट भी मिलेंगे, वहां गाडियां भी नहीं होंगे, लोग भी हमें प्यार करेंगे, तो ये बच्चे सुनके अपना खुश होके सो जाते थे, अब था क्या, कि जहां ये रहते थे, उसके ठीक उपर की जीके बेडरूम की खिड़की थी, तो जब ये रात को में लिया, ठैली में डाला और निकल पड़ा, तो यहां पासी में नदी है, नदी के थोड़ी उपर एक सड़क है, वो सड़क के कोने में इन्हें फैक गया, अब ये बात है, दिसंबर के शुरू-शुरू की एकदम ठंड कडाके की पड़ रही थी, अब ये अपनी मा की श साथ से ले रही थी, और ये रो रहा था, तो हम इनको जटपट यहां पर ले आए, और इसको हमने अपने क्लिनिक में गरम पानी की बोतल दे दी, हीटर चला दिया, थोड़ा गरम सूप दिया, तो इनकी जान में थोड़ी जान आना शुरू हुई, हमने फिर इंटरनेट प अब ये ठीक होगे, तो हमें ये होता है कि हम तो क्लिनिक चलाते हैं ना, कि यहां से अब जानवर जाए, जाएगा तो हम किसी और के इलाज की जगा बनेगी ना, तो हमने डाला भी, इन्हें घर की ज़रूरत है, तो कुछ टाइम बार दो लोग सामने आए, उन्होंने का हम पूरा परिवार है, उनका तो उन्हें ने का हम ये ले लेंगे इन्हें, तो अब ये दो तीन हफतों में वहाँ चले जाएंगे, इनकी माने तो इन्हें जूटी कहानी बताई और उसमें भी टेटर को लगा कि चीज़े प्लान के नुसार जानी री, इसे थोड़ा पता था कि कहानी जूटी थी, तो हमें भी कई बारी जीवन में लगता है ना कि चीज़े प्लान के मुताबक नहीं जारी होती हम बहुत हताश होते हैं, उस समय शाइद एक बात या ध्यान रखनी की है कि हाँ हमारे प्लान के नुसार नहीं जारी है पर शाहिद एक बड़ा प्लान उस सनुसार जा रहेंगी